इन्होंने सोचा इनको जेल में बंद करतो, तो जैसे आतंकवादी को जेल में डालते हैं, तो सड़ता रहता है, जैसे ड्रक माफिया को जेल में डालते हैं, तो दुनिया में सड़ता रहता है, इन्हें लगा आर्मिंद केजरिवाल, मनिस, सुधिया और संजय सिंह को भी जेल जानते हो और दिल्ली में काम बड़ा शांदार कर रहा है काम तो करी रहा है मांदारी से करो जोरदार तालियों से विल्कम करिए जोरदार तालियों से पुरी तरह से भरात माता की इंकलाब और वो नारा जिससे ये इसमें दस साल से खौफ खाते हैं कि अगर देश के दिल में ये नारा बैठ गया है ब्रिष्टा चार का एक ही काल ब्रिष्टा चार का एक ही काल ये इडी और सीडियाई का ताना बाना इसलिए नहीं बुना गया कि कोई बेइमानी हो गई है ये इडी और सीडियाई का ताना बाना इसलिए बुना गया है कि कश्मीर से कन्या कुमारी तक किसी चाय के ढावे पे भी रुके हुए दस लोगों से बात करोगे कि केजरिवाल कौन है जानते हो पूरे यहार वो दिल्ली में काम बड़ा शांदार कर रहे हैं और काम तो करी रहा इमानदारी से कर रहा है खेजरिवाल जी का नाम आज इमानदारी का प्रतीक बन गया पूरे देश में और भारतिये जनता पार्टी इतनी अपने आपको कहते हैं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने के बावजूद एक राज में एक उधारन नहीं पेश कर पाई कि उस राज में काम इमानदारी से हो रहा है और काम हो रहा है उस छवी को बिगाड़ने के लिए ये सारा शड़यंतर सारे कुचक रचे जा रहे हैं उस अर्विंद केजरिवाल जी की इमानदारी की छटी को बिगाड़ने के लिए लेकिन जनता जानती है जनता के दिल के दर्वाजे खुले हुए हैं आप जेल के दर्वाजे बंद कर सकते हो लेकिन जनता के दिल के दर्वाजे बंद नहीं कर सकते जनता के दिलों में आज भी वोई नारा गूंज रहा है पिछले 10 साल से बताईए क्या ब्रश्टा चार का एक ही काल ब्रश्टा चार का एक ही काल और जिनका जिक्र भी संजय भाई ने किया कि इधर उधर जितने ब्रश्टा चारी थे क्यारे सब को इकठा करके भारतीय जनता पायरटी बना ली कि और भारतीय जनता पायरटी बड़ी क्याश्टी कर लिए उन को भी कहना चाहता हूं कि आपका काल अभी जेल में है लेकिन जादे दिन तक जेल में नहीं रख पाऊंगाए आपका काल बाहर आए ? 17 महीने, इन आस्वों नहीं मुझे ताकत दिये 17 महीने, मैं जब राजगाट पर आप से बात करके गया था, तो कहके गया था, शायद 7-8 महीने लगें गें, मुझे उम्मीद थी, मुझे उम्मीद थी कि 7-8 महीने में नहीं मिल जाएगा, लेकिन 17 महीने लग गए, लेकिन जीत सच्चाई की हुई है, जीत इमानदारी की हुई है, इसलिए कहते हैं कि भगवान के घर पे देर है, लेकिन अंधेर नहीं है, इनकी तो बड़ी कोशिशिर करीनों ने, संजे भाई के उपर, मेरे उपर, अरविन जी के उपर, पारटी के और नेताओं के उपर, देश के सक्स से सक्स कानूनों की सक्स से सक्स धाराएं लगा के इनको बंद कर दो, जूटे सचे केस में, और ऐसी ऐसी धाराएं लगा दो, जो दुनिया भर में आतंकवादियों के उपर लगा ही जाती है, ऐसी ऐसी धाराएं लगा के, इन्होंने सोचा इनको जेल में सिसाधियार संसेख को भी जेल में डालेंगे तो सर जाएंगे लेकिन आपके आसओं की कीमत है यह है आपके आसों की इससारी बुरी ताकतें भी इकठी हो जाए ना, तो जो सच्चाई के रास्ते पर चलता है, उसका साथ भगवान देता है। उसका साथ भगवान जरूर देता है। और यह आज बजरंग बली की कृपपा है कि 17 महिने बास सही, लेकिन मैं आपके बीच नहीं। और अभी गया में बजरंग बली के मंदिर में पंड़े जी ने आशिरवाद दिया वहाँ पंड़े जी मौदूज होते हैं वही बजरंग बली जी के वाणी बोल रहे होते हैं उन्हों कि उन्होंने बजरंग बली जी की वाणी सा आशिरवाद दिया कि विजैई भव, सफल भव, मैंने का जी एक ही सफलता का मंत्र है, दिल्ली के एक एक बच्चे के लिए शांदार स्कूल बना के देने हैं, यह हमारी सफलता है, और इसके लिए मैं कल से कह रहा था अपने साथियों से हम तो रत्त के घोड़े हैं, हमारा असली सार्थियोवी जेल में बन्दे वो भी बाहरा जाएगा, फिर उसके बाद हमको तो जहां हकेंगे हम हकेंगे, लेकिन हमारा असली सार्थियोवी जेल में बन्दे और जेल के ताले टूटेंगे, बहुत जल्दी छूट के आ जाएंगे, बहुत किरपा है और विंजी के उपर बजरंग वल तवाम तरह के आरोप इतने इतने आरोप लगाए जूटे जूटे बच गए, निकल के आगए केविल अर्विन जी बजरंग वली जी की गर्पा से, और मैं समझता हूँ भगवान की गर्पा, बजरंग वली जी की गर्पा, हम पर कल हुई बाबा सहाब के दिये हुए ले रहता वकीर सहाबों से, बाबा सहाब ने पिछितर साल पहले करीब पिछितर साल पहले अंदाजा लगा लिया था, कि कभी कभी ऐसा भी होगा, हम लोग तंतर का संविधान बना रहा हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होगा, कि इस देश में ताना शाही ताकतें आके, आतं प्रवा सहब ने पहले ही लाइन जोड़ दी थी सम्विधान बचाएगा यह भगवान की किर्पा है कौन बचाएगा उनको जब ताना-शाहत सरकार अपना जुलम करेगी एजेंशियों का दुरूपयों कानुन का दुरूपयों करेगी जेलों का दुरूपयों करेगी तो कौ बचाएगा 75 साल पहले उसमान शक्सित ने लिख दिया था कि मैं ऐसा समविधान दे रहा हूं कि तुमको समविधान बचाएगा आज हम समविधान के बदालत खड़ें समविधान की ताकत सो यहाँ पे खड़ें आज मैं शुक्र गुजार हूँ देश के संविधान का बाबा सहाब का उस्तास साथ बहुत विनम्र निविदन के साथ में मानने सुप्रीम कोट का बहुत विनम्र सम्मान के साथ मानने सुप्रीम कोट संभिधांक की दिवरी ताकत का इस्तिमाल करते हुए कल ताना शाही को कुछला ताना शाही को कल गलत ठहराया और मानिय सुप्रीम कोट के साथ साथ में बहुत तहे दिल से शुक्र गुजार हूं उन वकीलों का जो पिछले डेड़ साल से 17-17 महीने से और बल्किन उससे पहले से भी पूरी लड़ाई लड़ रहे हैं रिखेंग में भगवान सुरूप हैं, किसी भी जेल में बंद होने वाले एक वेक्ती के लिए तो वकील भगवान सुरूप होता है, और मेरे लिए तो सिंग भी साब वाके भगवान सुरूप है, अबे शेक मनुग सुंग जी जिनोंने इस पूरी कानूनी लड़ाई को इस अंजाम तक जल्दी अर्विन जी को भी बहार लेका हैंगे, मैं धन्वाद करता हूं सिंहभी साब का, मैं धन्वाद करता हूं धयान कृष्टेन साब का, मैं धन्वाद करता हूं वहित मातुर साब का, जिनोंने बहुत बेबाकी से अदालतों के सामने, three-do और CBI और भारतिय जमतब प कि कॉडिनेट करने वाले वीवेक भाई इधर शायद नहीं होगे इसक किसी अच्छी कषिए अधालत में कर रहे होंगे इर्षाद भाई भाई लका किंपर बनारे होंगे खड़े में देख रहा है अपने अपने सार्साथों को गोंका भी धन्यवाद करता है साथ साथ में मैं सुक्रकुजार हूं मैं देश भर मैं आगा के एक इक कार्यकरता का नेटा हूं मैं तो सत्रे साथ सत्रे महीने के जेल में था जेल की चोटी सी एक कोठ्री थी इसकी एक चौथाई से इस पूरे स्टेज की एक सथाई कोठी में कोई नहीं जब मैं गया था तो मैंने वहां के सपाई वगरा कहते थे सर बड़े उपर से यह जिदा यह वैसी इधा थे हैं मैं अगा आप चंता मत करो मैं तो जंतर मंतर पे एक अख़बार के साइज पे सो गया था मुझे कोई दिक्कत नहीं मैं तो वहां से निकला हूं जहां अरविंद केजरिवाल जी और मैं और संजे भाई बनारस रेलवे इस्टेशन के हो जहां देश वर में रेलवे इस्टेश लेकिन हम तो मैं सो रहे थे लेकिन डंडे कोन खा रहा था जब में कोट आता था तो मैं देखता था बेरिकेट लगे हुए और उसके दूसरा नहारे लग रहे हैं अख़बारा में देखता था टीवी में देखता था आप में से बहुत सारे चेहरे हैं खड़े में देखता सिर्फ डंडे खाने के लिए नहीं क्योंकि भारतिय जंता पार्टी की जो एक्सपर्टीज अभी संजा भाई ने बताई उन्हें एक शामिल है कि दूसरी पार्टी के कारेकरताओं को और नेताओं को तोड़ने के उन्हें चण राणी जंद स्वादे दबाके धमकाके साम दांद बहनद नुज बैद करके जेल में भेजने की धंकी दे अब नहीं था और क्या क्या नहीं होगा और क्या क्या धंके नहीं आ रही थी लेकिन उसके बावजूद बेबाकी से खड़े रहे सीना ताम के खड़े रहे उस सीने को मैं सलाम करता हूं आप लोगों आप डटे रहे और आज देखें मज़े की बात अब तो दुश्मन भी इस बात को मानने लगा है कि यार इन आमादमी पार्टी वालों में कुछ तो मिट्टी है जो सत्रे सत्रे महिने जैचे महिने जेल में रह जाते हैं इनके नेता उसके बावजूद ना जुकते हैं ना जिस मिट्टी पर भगत सिंग का पसीना की बूंदें गिरी हुई है जिस मिट्टी पर गांधी ने गोली खाई थी जिस मिट्टी पर भगत सिंग के पसीने की बूंदें गिरी हुई है जिस मिट्टी पर खड़े होके बाबा सहाब ने तुमारी जैसी लोगों की ताकतों के उस वक्त की ताकतों के जुलम छेले थे उस मिटी से ये बने हुए हैं इनको तुमारी दोता मेना क्या तोड़ पाएंगे तुमारे CBI और ED क्या तोड़ पाएंगे इनको नहीं टूटे लोग और मैं जेल में बैठा बैठा दुआएं करता रहा और स्तलाम करता रहा अपने एक एक साथी को ये है अरविंद केजरिवाल की मुठी ये है अरविंद केजरिवाल की फैमिली ये है अरविंद केजरिवाल का कुनबा जिसकी एक उंगली को भी हिम्मत से हिला नहीं पारे हो तुम दो वाह फक्र था मुझे सब आपने कहा ना कि आप आसुद आते थे बहर मैं कहता हूं मैं फक्र से सीना चोड़ा करके उस जेल की कोश्री में बेठा होता था आपने एक बाई पेके उपर और एक बहन के होता था ये मेरी ताकत थी